हेलो एवरीबॉडी, आज हम पढ़ेंगे class third subject science, chapter है हमारा फिफ्थ सॉइल। सॉइल को हम क्या कहते हैं? मिट्टी। मिट्टी, मृदा, इसके नाम से हम क्या है सॉइल को जानते हैं। ठीक है, चलो तो चैप्टर शुरू करते हैं। Our planet is a amazing place. Amazing का मतलब होता है अद्भुत। तो हमारा जो ग्रह है, प्लानेट है, हमारा अर्थ है, वो क्या है? सबसे अद्भुत जगह है। हमारे जो ग्रह मतलब हमारे जो सोलर सिस्टम में एक अर्थ ही ऐसा है जहाँ पर हम क्या है जिंदगी रह सकते हैं, है ना। तो ये क्या है, एक अद्भुत जगह है। More than two third of the two third of it's covered with the water. हमारा अर्थ का टू थर्ड पार्ट होता है वो वाटर से कवर्ड है। मतलब हमारे अर्थ पर सेवेंटी परसेंट वाटर है और थर्टी परसेंट क्या है हमारा लैंड है, जहाँ पर हम क्या है रहते हैं, है ना। जमीन है, जमीन कितनी है? थर्टी परसेंट है और पानी कितना है? सेवेंटी परसेंट है। ठीक है। Yet there are the vast area of hot and dry desert, tall and majestic mountains, green and beautiful plains, we get humid and rain forest. अब हम देखते हैं कि हमारा जो इलाका होता है, वास्ट इलाका यानी कि बहुत लंबा और चौड़ा। वास्ट का मतलब होता है लंबा चौड़ा, यानी कि बहुत ही किलोमीटर्स में फैला हुआ, हजारों लाखों किलोमीटर्स में फैला हुआ एरिया है, जिनमें से hot and dry desert. Hot का मतलब होता है गर्म और ड्राई मतलब सूखे। तो गर्म और सूखे रेगिस्तान भी है, ऊंचे और राजसी पहाड़ भी है, ऊंचे पहाड़ भी है हमारे जो अर्थ पे हैं। तो क्या है, हॉट एंड ड्राई यानी कि गर्म और सूखे इलाके में, जैसे कि रेगिस्तान भी है, ऊंचे और ऊंचे ऊंचे पहाड़ भी है, ग्रीन एंड ब्यूटीफुल प्लेन्स यानी कि हरे भरे मैदान है, हरे भरे सुंदर सुंदर मैदान है, wet and humid rain forest, ऐसे ऐसे बहुत सारे फॉरेस्ट हैं जो क्या है सूखे भी हैं, भीगे भी हैं और नमी वाले भी हैं और वर्षा काल वाले भी हैं, जहाँ पर पूरे साल वर्षा होती है, है ना। तो वो सारे के सारे हमारे फॉरेस्ट यानी इतने सारे जंगल भी हैं, जो बहुत सारे जंगल तो सूखे होते हैं, बहुत सारे भीगे भीगे रहते हैं, बहुत सारे जहाँ पर नमी होती हैं और बहुत सारे ऐसे होते हैं जहाँ पर वर्षा होती है। ठीक है। All these different landforms are home to the number of plants and animals and human beings. अब ये सारे के सारे लैंडफॉर्म्स, लैंडफॉर्म का मतलब होता है जमीन, है ना। तो ये सारे की सारी जमीन है वो किसका घर है? बहुत बहुत सारे पेड़ पौधों का भी तो घर है, जहां पर पेड़ पौधे भी रहते हैं तो वो पेड़ पौधों का भी घर हुआ। हम एनिमल्स यानी कि जानवरों का भी घर होता है, और ह्यूमन बींग्स यानी कि मनुष्य, ह्यूमन बींग का मतलब क्या होता है? मनुष्य। तो हम मनुष्य भी क्या है, इस जमीन पर रहते हैं, तो जमीन पर क्या हमारा भी घर होता है। ठीक है। अब आते हैं, soil is the top most layer of the earth. अब सॉइल क्या है? हमारे अर्थ की सबसे ऊपर वाली लेयर यानी कि परत है। ठीक है।
तो हमारे जो अर्थ के ऊपर सबसे ऊपर वाली परत है उसको हम क्या कहते हैं? सॉइल कहते हैं। A plants get their food from the soil throughout the roots. अब जो प्लांट होते हैं उनको फूड किससे मिलता है? तो सॉइल से मिलता है। और सॉइल से कैसे मिलता है? तो जो हमारे प्लांट की रूट होती है वो सॉइल के अंदर होती है, तो वो क्या करती है? सॉइल के अंदर से सारा का सारा न्यूट्रिशन अपने अंदर खींच लेती है और उससे क्या है, प्लांट को फूड मिलता है और हमारा प्लांट ग्रो करता है। A soil is a home for all insect and the earthworm. अब जो हमारा सॉइल है यानी जो, जो मिट्टी है, है ना, तो वो मिट्टी क्या है, हमारे सभी छोटे छोटे जीव जंतु, इंसेक्ट मतलब कीड़े मकोड़े और अर्थवॉर्म्स यानी कि हमारे जो केचुए होते हैं ना, जो आपको ज़्यादा से ज़्यादा बारिश की सीजन में देखने को मिलेंगे, वर्षा की ऋतु में देखने को मिलेंगे, तो वो क्या है, ये सॉइल क्या है, इन सभी सभी अर्थवॉर्म के और छोटे छोटे कीड़े मकोड़ों का घर है। These creature make a soil more fertile for the plant growth. अब ये these creature, क्रिएचर का मतलब होता है जीव। ये छोटे जीव क्या करते हैं, हमारे जो सॉइल होती है उसको उपजाऊ बनाते हैं, हमारी जो मिट्टी होती है उनको उपजाऊ बनाते हैं, जिससे क्या हमारे प्लांट ज़्यादा से ज़्यादा वहाँ पर ग्रो कर सके, यानी कि ज़्यादा से ज़्यादा उग सके, है ना। A soil is form by the breakdown of the rock by the natural forces such as sun, rain, winds, glacier etcetera. अब हमारा जो सॉइल है वो कैसे बनती है? अब क्वेश्चन ये आता है कि where how does the soil form. अब सॉइल कैसे बनती है? तो हमारे जो नेचुरल प्राकृतिक दबाव लगते हैं, प्राकृतिक नेचुरल फोर्स का मतलब होता है प्राकृतिक दबाव, जैसे कि हमारे सन, सन की गर्मी से, रेन से, विंड से और ग्लेशियर से, इन सभी से क्या है, एक दूसरे के टकराने से क्या होता है, ये हमारे जो मिट्टी बनती है, है ना। बड़े बड़े पहाड़ होते हैं, तो पहाड़ों में क्या होता है, जब सूरज की रोशनी आती है तो वो हमारे जो पहाड़ होते हैं वो गर्म होते हैं और वो थोड़े थोड़े क्या होते हैं, सिकुड़ जाते हैं, ठीक है। फिर रात के समय में ठंडी होती है, धूप चली जाती है और पूरा मौसम ठंडा रहता है, तो वो वापस अपने ओरिजिनल शेप में आते हैं, जिसकी वजह से क्या होता है, धीरे धीरे सिकुड़ कर वो वापस अपने ओरिजिनल शेप में आते हैं। इसकी वजह से दो पत्थरों के बीच में घर्षण होता है, मतलब टकराव होती है, जिसके कारण छोटे छोटे सॉइल के जो पार्टिकल्स होते हैं यानी कि छोटे छोटे कण टूट कर नीचे गिरते हैं और वो पानी और हवा के साथ बहकर मिट्टी का निर्माण करते हैं, ठीक है। तो उस वाले पूरे प्रोसेस को क्या कहते हैं हम, वेदरिंग कहते हैं, उसको हिंदी में कहते हैं अपक्षयन कहते हैं, ठीक है। A soil varies from place to place. अब आप देखेंगे कि हमारी जो मिट्टी होती है वो हर जगह अलग-अलग होती है। आप कहीं, कहीं पर लाल मिट्टी होती है, कहीं पर काली होती है, तो कहीं पर सफ़ेद होती है। तो ऐसी इस प्रकार की मिट्टी होती है जो क्या हर जगह क्या अलग-अलग होती है, मतलब हर जगह पर अलग-अलग आपको मिट्टी देखने को मिलती है, ठीक है। The soil that you see on the road, this is a different from the soil in the playground. आप देखते हो ऐसी मिट्टी जो आप एक तो सड़क पर देखते हो, वो मिट्टी आप जो प्लेग्राउंड होते हैं यानी कि बड़े-बड़े खेलने के मैदान होते हैं, उस मिट्टी से भिन्न होती है, मतलब अलग-अलग होती है। क्यों?
A different type of the soil contain different kind of the particles. अब अलग-अलग प्रकार की जो सॉइल्स होती हैं, मतलब अलग-अलग प्रकार की जो मिट्टियां होती हैं, वो अपने अपने अंदर क्या करते हैं, अलग-अलग प्रकार के छोटे-छोटे कण रखती हैं। मतलब अपने जैसे कि हर मिट्टी की किसी की खासियत होती है कि वो ज़्यादा पानी खींच, ज़्यादा पानी सोख कर रखती है, किसी की कम पानी सोख कर रखती है, कोई अपने अंदर पानी ही नहीं रखती है। तो ऐसी बहुत सारे होती हैं मिट्टियाँ जिनके क्या है, अलग-अलग मिट्टी होगी जिसके अंदर क्या होगा, उनके अलग-अलग पार्टिकल्स भी रहेंगे, यानी कि अलग-अलग सॉइल के जो मिट्टी के कण भी क्या होंगे, अलग-अलग रहेंगे। They are of a different size and the colour. अब वो क्या होती है, अलग-अलग साइज की होती है, मतलब उनके अंदर साइज अलग-अलग होगी, है ना, और उनका कलर भी अलग-अलग होगा। जिस प्रकार हम आगे अपनी जैसे जैसे अलग-अलग देश में जाते हैं तो वहाँ पर जो मिट्टी भी अलग होगी, उनकी साइज भी अलग होती है और उनके कलर भी अलग-अलग होते हैं, ठीक है। If you take the soil from two different places and observe under the magnifying glass, अगर आप दो जगह की मिट्टी लो और उसको एक मैग्नीफाइंग ग्लास यानी कि दूरबीन की मदद से आप देखोगे तो आपको दिखेगा you will find both soil have the different particle. आप देखेंगे कि दोनों ही मिट्टी में क्या है, अलग-अलग छोटे-छोटे कण हैं, मतलब दोनों मिट्टी के कण अलग-अलग पाएंगे। Even by touching the soil you can tell that the soil are different from each other. या फिर आप क्या करेंगे, दोनों मिट्टियों का हाथ में लेते ही आपको पता चल जाएगा कि ये दोनों क्या अलग-अलग मिट्टी है, है ना, ठीक है। हाथ में देखने पर लगा पता लग जाएगा, कोई छोटी होगी तो कोई बड़ी होगी, दोनों में से किसी का रंग अलग होगा, है ना। तो उससे हमको आराम से पता चल जाता है कि ये अलग देश की और ये अलग देश की, ठीक है। अब कंस्टिट्यूएंट ऑफ द सॉइल, अब सॉइल के अंदर क्या-क्या चीजें होती हैं उसके बारे में हम पढ़ेंगे। Constituent of the soil, a soil is a mixture of many things. अब सॉइल के अंदर बहुत सारी चीजें मिली हुई होती हैं, मिक्सचर यानी कि मिलना, तो सॉइल के अंदर बहुत सारी चीजें मिली हुई होती हैं। The top layer of the, the top layer is made up of light soil. आप देखते हैं हमारे मिट्टी की जो टॉप लेयर होती है, देखो हमारे अर्थ की टॉप लेयर कौन होती है, सॉइल। अब सॉइल की टॉप लेयर होती है वो किससे बनकर मिली, किस, किससे मिलकर बनी होती है, लाइट सॉइल, यानी कि थोड़ी हल्की होती है। हमारी जो टॉप लेयर होती है सॉइल की वो थोड़ी हल्की होती है। लाइट का मतलब होता है हल्का, ठीक है, तो वो थोड़ी हल्की होती है। It is a floating things called humus. अब इसके अंदर फ्लोटिंग थिंग्स होती है, यानी कि तैरने लायक कुछ चीजें होती है, उसको हम कहते हैं ह्यूमस। तो बेटा ह्यूमस क्या होता है, a humus contain dead and decayed remain of the plant and animals. तो हम देखते हैं कि हमारी जो ये ह्यूमस क्या होते हैं, तो ये humus contain dead and decayed remains of the plant and animal. जब प्लांट सूख, प्लांट की पत्तियां सूख जाती हैं और वो ग्राउंड पर गिरती हैं तो धीरे-धीरे क्या होती है, माइक्रो ऑर्गेनिज्म के द्वारा वो पत्तियां धीरे-धीरे सड़ जाती हैं और वो क्या है, किसमें, ह्यूमस के अंदर बदल जाती हैं। जिस प्रकार हमारे कोई, अगर कोई जानवर मर जाता है तो वो थोड़े दिनों बाद क्या है, मिट्टी में मिल जाता है और वह क्या है, एक ह्यूमस का रूप ले लेता है। अब ह्यूमस क्या करता है? It is responsible for making soil fertile. अब ये जो ह्यूमस होता है ये हमारी मिट्टी को उपजाऊ बनाने के लिए बहुत ही जरूरी होता है, है ना, बहुत ही सबसे ज्यादा जरूरी होता है, ठीक है ना। फिर आते हैं हमारे a second layer contain the fine particle of the clay. अब दूसरी लेयर, हमारे जो मिट्टी की दूसरी लेयर होती है वो क्या होती है? फाइन पार्टिकल, यानी कि बहुत ही छोटे छोटे कण अपने अंदर रखती है, जिसको हम कहते हैं क्ले, है ना, माटी, ठीक है। Which is sticky together. Sticky का, स्टिकी का मतलब होता है चिपचिपी, चिपचिपा, है ना। तो हमारी जो मिट्टी होती है सेकेंड लेयर, वो किसकी, क्ले की बनी हुई होती है, मतलब उसमें छोटे छोटे पार्टिकल्स हो गए तो वो क्या होगी, थोड़ी चिपचिपी होएगी। हम क्ले जानते हैं ना बेटा। It can hold a lot of the water. अब वो क्या करती है, अपने अंदर पानी ज्यादा, आ, मतलब अपने अंदर जो पानी की जो खींचने की शक्ति होती है, मतलब पानी को भरे रखने की शक्ति होती है, वो ज्यादा रखती है, क्योंकि वो छोटे छोटे पार्टिकल्स होते हैं और चिपचिपी होती है, जिसके कारण क्या होता है, वो अपने अंदर पानी भरकर रख सकते हैं, ठीक है ना। The third layer which is a bigger than the clay particle. अब जो हमारी तीसरी लेयर होती है वो क्ले पार्टिकल से थोड़ी बड़ी होती है। It contain fine particles of the sand. और वो अपने क्या है, जो मिट्टी होती है उसके छोटे छोटे कण भी क्या है उसके अपने अंदर रखती हैं, ठीक है। ये थर्ड लेयर, तीनों लेयर के बारे में हम पढ़ा। पहली लेयर थोड़ी हल्की होती है, उसके अंदर क्या होता है, ह्यूमस होता है, जिसकी वजह से क्या हमारी सॉइल फर्टिल, सॉइल की जो उपजाऊता बढ़ती है। दूसरी लेयर होती है वो उसके अंदर क्या होता है, छोटे छोटे कण होते हैं, क्ले होती है, उसके अंदर वाटर होल्डिंग कैपेसिटी ज़्यादा रहती है। और थर्ड हमारी होती है जिसमें क्या है, हमारे जो मिट्टी के थर्ड लेयर के जो पार्टिकल्स हैं वो क्ले से थोड़े से बड़े होते हैं और उसके अंदर क्या है, सैंड के पार्टिकल्स भी थोड़े थोड़े रहते हैं, फाइन पार्टिकल्स यानी छोटे छोटे झीने झीने बहुत ही छोटे छोटे फाइन पार्टिकल्स सैंड के भी रहते हैं, है ना, मिट्टी के भी रहते हैं। अब आते हैं काइंड ऑफ सॉइल। अब मिट्टी कितने प्रकार की है उसके बारे में हम पढ़ेंगे, ठीक है ना। Kind of soil, a different soil have the different amount of the water and the soil. अब आप देखते हैं अलग-अलग प्रकार की जो मिट्टी होती है उसके अंदर क्या है, अलग-अलग मात्रा में पानी भी होता है और अलग-अलग मात्रा में भी मिट्टी भी हुआ करती है। जैसे कि हमारी पहले है ग्रेवल सॉइल। ग्रेवल सॉइल जैसे कि ये सॉइल कैसी होती है, देखो इधर आपको डायग्राम में दिख रहा है, तो ये ग्रेवल सॉइल्स है, तो हम इसके बारे में पढ़ रहे हैं। This kind of soil has a very large soil particle. अब इस प्रकार की मिट्टी में क्या होते हैं, जो मिट्टी के कण होते हैं वो बड़े-बड़े होते हैं। देखो इसमें दिख रहे हैं आपको, ये बड़े-बड़े कण होते हैं, तो उसको हम क्या कहते हैं, ग्रेवल सॉइल कहते हैं। They do not hold water between them. अब ये क्या करते हैं, अपने अंदर पानी सोख कर नहीं रख सकते हैं। क्यों? क्योंकि वो बड़े-बड़े बड़े बड़े कणों से मिलकर बनी होती है, इनके अंदर हवा ज्यादा होती है, जिसके कारण क्या करते हैं, ये अपने अंदर पानी को भरकर नहीं रख सकते हैं। A gravel soil is also called rocky soil. और उस ग्रेवल सॉइल को हम क्या कह सकते हैं, चट्टानों की मिट्टी भी कह सकते हैं। आप बड़ी बड़ी चट्टान होती हैं, उनसे टूट कर ये मिट्टी बनी हुई है, इसीलिए उनको हम क्या कहते हैं, चट्टानों की मिट्टी से भी नवाजा जाता है। ठीक है, अब आते हैं हमारी second sandy soil. A sandy soil has a smaller particle, यानी कि सैंडी सॉइल में क्या होते हैं, पार्टिकल्स हमारे जो सॉइल के जो कण होंगे वो बहुत ही छोटे छोटे होंगे। आपको दिख रहा है इधर ये डायग्राम दिख रहा है ना, इस डायग्राम में देखो आपको सॉइल के पार्टिकल बहुत ही छोटे छोटे दिख रहे हैं। It hold more water than the gravels. अब ये क्या करता है, ये जो मिट्टी होती है, ये जो ग्रेवल मिट्टी से भी क्या है, ज्यादा पानी अपने अंदर होल्ड करते हैं, यानी कि अपने अंदर ज्यादा पानी को रख सकती हैं, क्योंकि हमारे ग्रेवल में तो क्या थे, बड़े बड़े पार्टिकल्स थे, जिसके कारण क्या होता था, उसके अंदर एयर ज्यादा होती थी, जिसके कारण वो क्या अपने अंदर पानी को सोख कर नहीं रख पाती थी। और जो हमारी सैंडी सॉइल है, इसमें क्या होता है, हमारे पार्टिकल छोटे होते हैं, जिससे क्या करते हैं, ये ग्रेवल सॉइल से कुछ ज्यादा पानी अपने अंदर जमा कर सकते हैं। अब water is poured it settle quickly. अगर हम इस मिट्टी के ऊपर पानी छांटते हैं, है ना, नली के द्वारा, भले किसी के द्वारा भी, कैसे भी हम घर पे जैसे ही पानी छांटते हैं, तो इस मिट्टी के ऊपर अगर हमने पानी छांटा हो तो क्या करती है, ये मिट्टी आराम से जम जाती है, यानी कि सेटल हो जाती है। सेटलमेंट का, सेटल का मतलब होता है जम जाना, है ना, तो जल्दी से ये जम जाती है। This type of soil found near the sea shore, beach and the and in the desert. आप इस प्रकार की मिट्टी कहाँ पर आपको देखने की मिलेगी, आप या तो फिर समुद्र के किनारे जाओ तो आपको इस प्रकार की मिट्टी देखने को मिलेगी, या फिर आप बीच पर जाओ यानी कि जो तट होते हैं उसके ऊपर जाओ, वहां पर देखने को मिलेगी, या फिर रेगिस्तान में जाओ को तो वहां पर आपको इस प्रकार की मिट्टी आपको देखने को मिलेगी, उसको हम कहते हैं सैंडी सॉइल। ठीक है, अब आती है हमारी थर्ड क्ले सॉइल्स। अब क्ले सॉइल, क्ले तो तुम सब लोग जानते हो, इधर दिख रहा है देखो थर्ड डायग्राम में, इसके बारे में हम पढ़ते हैं। A clay soil is a very fine, very sticky and the made up of very fine particles. अब ये जो क्ले सॉइल होती है ये बहुत ही चिपचिपी होती है। स्टिकी का मतलब होता है चिपचिपा होना, तो ये क्ले सॉइल होती है वो बहुत ही चिपचिपी होती है और छोटे छोटे fine particles, very fine particle यानी कि बहुत ही छोटे छोटे कणों से मिलकर बनी हुई होती है। पार्टिकल का मतलब होता है बेटा कण होता है ना, तो ये क्या है, छोटे छोटे कणों से मिलकर बनी हुई होती है, बहुत ही छोटे, वेरी फाइन यानी कि बहुत छोटे छोटे कणों से मिलकर बनी हुई होती है, जिसके कारण वह बहुत ही चिपचिपी होती है। इसके कारण, अब चिपचिपी होने के कारण क्या करती है, ये अपने अंदर पानी ज्यादा भरकर रखेगी, यानी कि वाटर होल्डिंग कैपेसिटी सबके मुकाबले क्या होगी, इसकी थोड़ी ज्यादा होगी। It it is use for making toy, pots and utensils. अब आप देखते हो कि आप जो मिट्टी के जो बर्तन होते हैं वो भी इससे ही बने हुए होते हैं। जो आपका मटका होता है, है ना, घर पे जो बहुत सारे बर्तन होते हैं वो मिट्टी के बने हुए होते हैं, वो सब इस क्ले सॉइल के बने हुए होते हैं। पॉट्स यानी कि जो आपके मटके होते हैं वो भी इसके ही बने हुए होते हैं। और टॉयज, टॉयज यानी कि आपके मिट्टी के खिलौने। तो पहले पहले अभी तो प्लास्टिक और मेटल के खिलौने आते हैं, तो पहले क्या छोटे बच्चे मिट्टी के खिलौने से खेला करते थे। तो फिर मिट्टी के खिलौने किससे बने हुए होते थे? इस क्ले सॉइल से बने हुए थे। It is found near the river beds because of the sticky nature. अब ये ज्यादा से ज्यादा आपको कहाँ देखने को मिलेगी इस प्रकार की मिट्टी? तो रिवर बेड्स। रिवर बेड्स का मतलब होता है नदी के किनारे। तो नदी के किनारे आप जाओगे तो वहां पर आपको ये क्ले सॉइल देखने को मिलेगी, क्योंकि इसका चिपचिपा वाला नेचर, इसकी प्राकृतिक, इसका प्रकार है ना, चिपचिपा होने के कारण क्या होती है, हम जो नदी होती है उसके ऊपर फिर वो नदी चलती है तो उसके आसपास में जो मिट्टी होती है वो बहुत ही चिपचिपी होती है। तो आपको क्ले सॉइल आपको मिट्टी के मतलब नदी के किनारे देखने को मिलेंगे, ठीक है। अब आते हैं फोर्थ, लोमी सॉइल्स। अब लोमी सॉइल कैसे होती है? Loamy soil contain sand and humus and clay. अब लोमी सॉइल के अंदर क्या होता है, मिट्टी भी होती है, ह्यूमस, ह्यूमस मैंने क्या बताया था, dead and decompose remains of the plant and animals, वो भी होते हैं, और क्ले यानी कि माटी, वो भी इसके अंदर होती है। तीन चीजों से मिलकर बनी हुई होती हैं। It can hold both air and water. ये अपने के अंदर क्या है, एयर, हवा और पानी दोनों ही, दोनों को ही क्या है अपने अंदर भरकर रख सकती हैं। It is a best soil for the growing plant. अगर आपको अगर कोई पौधा उगाना है तो उसके लिए ये क्या है, सबसे उचित से उत्तम से उत्तम प्रकार की मिट्टी होती है, उसको हम क्या कहते हैं, लोमी सॉइल। यानी कि आपको पेड़ पौधे उगाने हैं तो आपको लोमी सॉइल की बहुत ही अच्छी जरूरत पड़ने वाली है, क्योंकि ये सबसे क्या है, पेड़ को ज्यादा से ज्यादा न्यूट्रिशन और नोरिशिंग करती है, है ना। It make a soil fertile. अब ये क्या है, हमारी मिट्टी को उपजाऊ भी बनाती है। It is founded in the plain and the plateaus. अब ये आपको कहाँ पर मिलेगी, या तो फिर मैदानों में मिलेगी, है ना, या फिर पठारों पर मिलेगी। प्लेट्यूज का मतलब होता है पठार, है ना। आगे बढ़े, पेज टर्न करो बेटा। हाँ, अब आता है soil content air. Have you ever water and the potted plant in your garden. अगर आपने कभी अपने जो गार्डन में कोई पॉट होगा, फ्लावर का पॉट होगा या फिर प्लांट का पॉट होगा या गमला होगा, उसके अंदर पानी पिलाया है? If not then try to do it today. अगर तुमने नहीं पिलाया है तो आज ही आपको ये प्रयास करना चाहिए, यानी कि आज ही आपको पानी पिलाना है। अब water that plant till the water reaches, a water the plant till the water reaches just a little below of the pot. जब तक आपको पानी कब तक पिलाना है, देखो, अब water the plant till the water reaches just little below the top. आपको पानी जब तक पिलाना है तब तक, जब तक क्या है आपका जो पानी होता है वो आपके गमले के ठेठ पूरे के पूरे नीचे तक ना पहुंचे, जब तक आपको क्या है पानी पिलाना है। You will notice a bubbles are being form in the water. अगर आप पानी पिलाते हो तो आपने देखा होगा कि पानी के अंदर बुलबुले होने लगते हैं ना, बबल्स का मतलब बुलबुले होने लगते हैं। तो आपने देखा होगा अगर आप किसी मिट्टी में पानी डाल रहे हो या फिर प्लांट के पौधे में पानी डाल रहे हो तो आपने देखा होगा कि वहां पर बुलबुले बनते हैं पानी में। The bubbles are form by the air which is trap between the soil particle. अब ये बुलबुले क्यों बनते हैं? तो क्योंकि उस मिट्टी के अंदर क्या होती है, हवा होती है जो कि मिट्टी के अंदर फंसी हुई होती है, ठीक है। जब आप पानी डालते हो तो वो क्या होती है, हवा ऊपर आने लगती है, जिसके कारण ये बुलबुले बनते हैं। When the water enter these space air and tries इसके टॉप, जैसे ही हम पानी उस खड्डे के अंदर डालते हैं या फिर प्लांट के पौधे के अंदर डालते हैं, मिट्टी के अंदर डालते हैं, तो वो क्या होती है, सारे के सारे एयर बाहर निकल जाते हैं। It give rises a bubble formation, और जिसके कारण क्या होते हैं, हमारे बबल्स बनना शुरू होते हैं। Remove the extra water from the plant after you have seen the bubbles, too much water suffocate the plant. अगर आपको पानी निकाल देना है, कब तक, जब तक आपको बबल ना दिखे तब तक आपको पानी निकाल देना है। जैसे कि आप बबल बन रहे हैं, फिर पानी डाल दिया, फिर बबल बनने बंद हो जाए, फिर आपको ज़्यादा पानी अगर पॉट में पड़ा है तो उसको बाहर निकाल देना है, क्योंकि हमारे प्लांट को ज़्यादा पानी की ज़रूरत नहीं होती। देखो, too much water suffocate the plant, अगर हम ज़्यादा पानी पिलाएंगे तो हमारे प्लांट को भी क्या होगी, घुटन महसूस होगी। सफोकेट का मतलब होता है घुटन होना, तो हमारे प्लांट को भी क्या होगी, घुटन महसूस होगी। अ सॉइल कंटेन वाटर, अब सॉइल के अंदर भी क्या होता है, कुछ अमाउंट में पानी तो पड़ा रहता है। Take the small potted plant, make a sure your pot has a tiny hole in the bottoms and the place on the top in the plastic plates. एक आपको क्या लेना है, पॉट लेना है, यानी कि आपको एक गमला लेना है, उसके अंदर आपको क्या करना है, प्लांट पॉट लेना है, नहीं उसके अंदर प्लांट मतलब पौधा उगाया हुआ होना चाहिए और आपको उसको प्लॉट को, पॉट को लेना है। फिर आपको क्या करना है, पॉट के नीचे वाले इलाके में आपको छोटा सा एक छेद कर देना है ना। फिर उसको क्या करना है, पॉट को एक प्लास्टिक की प्लेट के ऊपर रख देना है, जैसे इसने रखा है वैसे आपको रख देना है। आफ्टर फ्यू आवर्स, कुछ घंटों बाद आप देखेंगे, lift up the pot and from the plates, आपको क्या करना है, उस प्लेट के ऊपर से आपके उस गमले को ऊपर ले लेना है। You will see the tiny drops of the water on the plate, आप देखेंगे कि उस प्लेट में आपको छोटे-छोटे वाटर मॉलिक्यूल्स देखने को मिलेंगे, है ना, यानी कि ड्रॉप्स यानी कि पानी की बूंदें आपको उस प्लेट के ऊपर देखने को मिलेगी। This water come from the soil of the plot. अब ये आपको कैसे पता चलेगा, इसी से हमको पता चलता है कि हमारे जो सॉइल होती है उसके अंदर पानी होता है, क्योंकि वो पानी किसके अंदर आया, किसके अंदर से आया है, सॉइल के अंदर से उस प्लेट के अंदर आया होगा। इसी से हमको पता चलता है कि this so the soil also contain water. इसी से हम पता चलता है कि हमारी सॉइल जो मिट्टी होती है वो भी अपने अंदर पानी को रखती है। ठीक है, तो ये आपका चैप्टर कंप्लीट हो चुका है। अब हम प्रैक्टिस टाइम की ओर बढ़ते हैं। तो फर्स्ट है हमारा dead and decayed remains of the plant and animals that make soil fertile is called humus. ठीक है, सेकंड है a soil that is that a potter use to make a pot is called clay soil, है ना, क्ले सॉइल होता है, इधर हमने पढ़ा था, ये रहा देखो toy pots and utensil clay soils. ठीक है, थर्ड है हमारा the mixture of the sand and humus and the clay is called loamy soil. थोड़ी देर पहले ही पढ़ा है हमने। A soil found near the river bed, clay soils. Which of the following is not a kind of soils? Mineral soils. ठीक है, अब आती है फोर्थ, सेकंड में फिल इन द ब्लैंक्स है हमारा डैश। तो डैश में आपको फर्स्ट में पढ़ना है S O I L, soil is the top most layer of the earth. Second है you must make the soil fertile, F E R T I L E, fertile. Third है clay soil is use for making toys and pots, T O Y S A N D P O T S, pots. Fourth है loamy soil contain sand, humus and clay, C L A Y, clay. Fifth है हमारा loamy soil is a best for growing plant. ठीक है, L O A M Y, loamy. C है हमारा tick the correct option. More than two third part of the earth is covered with water. Yes, right. A bubbles are formed by the air which is trapped between the soil particles. Right. A soil does not contain water. Wrong. Sandy soil has bigger particle. Wrong. Loamy soil can hold both air and water. Right. ठीक है, अब आते हैं मैच द फॉलोइंग में। ग्रे सॉइल, ग्रेवल सॉइल्स कौन से होती हैं? हमारे रॉकी सॉइल्स। आपको सी पर टिक लाना है, मैच करना है। सैंडी सॉइल का करना है आपको ई पर मैच करना है, सी शोर। क्ले सॉइल का आपको मैच करना है वेरी फाइन पार्टिकल ए पर, और लोमी सॉइल का आपको मैच करना है बी पर, सैंड, ह्यूमस एंड क्ले। ठीक है, और टॉप लेयर को करेंगे हम लाइट सॉइल से। ठीक है, तो ये आपका चैप्टर कंप्लीट हो चुका है। Thank you.